नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संतोष आपका स्वागत करता हूं। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं जो आपने मेरे पिछले वाले video eat healthy and stay healthy को इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया। दोस्तों, ये मेरा वीडियो बनाने का ये मकसद है कि आप ऐसा कुछ खाएं पिएं कि कम से कम बीमार पड़े। वो कहते हैं ना दोस्तों कि prevention is better than cure. मैं यही चीज़ लोगों के अंदर जागरूकता फैलाना चाहता हूँ। दोस्तों, पिछले बार जो वीडियो था वो इसी का एक हिस्सा था। उस वीडियो में मैंने कहा था कि आप एमआरपी एक फार्मूला दिया था जिसका आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, वो चीज़ खाएं जिससे आप कम से कम बीमार पड़ें। diabetes के साथ साथ बहुत सारे बीमारियों के लिए ये एमआरपी आपको मदद करेगा दोस्तों। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद मुझे बहुत सारे पेशेंट्स ने मेरे और बहुत सारे लोगों ने, दोस्तों ने मुझे एक सवाल पूछा कि जो एमआरपी का पहला वर्ड आता है वो आपका M, milk and milk products, वो उस चीज़ उनके अंदर खटक रही है। बहुत सारे लोगों ने ये पूछा दोस्तों कि जो एम आता है मिल्क, वो तो आज लोगों के ज़िंदगी में एक अहम हिस्सा बन गया है। बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सारे लोग लगभग ज़्यादा से ज़्यादा 80% से ज़्यादा लोग दूध का इस्तेमाल करते हैं अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। तो अगर हम दूध का परहेज़ करें तो ज़िंदगी में बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है दोस्तों। विटामिन्स की कमी के साथ साथ प्रोटीन्स की कमी और बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, ऐसा उन्होंने मुझे पूछा। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाने का आज फैसला किया है दोस्तों। मैंने बहुत सारे रिसर्च किए रिसर्च किए और पता लगाया तो एक ख़ास अहम चीज़ मुझे हाथ लगा, एक सनसनीखेज खुलासा मेरे हाथ लगा दोस्तों, जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, इसीलिए ये वीडियो बनाया। दोस्तों, जो दूध हम इस्तेमाल करते हैं वो हम नहीं जानते, हमारे बहुत सारे लोग नहीं जानते कि वो दो तरह का होता है दोस्तों। पहला तो a1 कैटेगरी का होता है और दूसरा ए टू कैटेगरी का होता है। वेस्टर्न कंट्रीज में न्यूजीलैंड और ब्राज़ील में ये शोध होकर, ये रिसर्च होकर पता चला है कि दोस्तों, जो होलस्टीन के तरह का विदेशी नस्ल के गाय हैं जो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हाई दूध देते हैं हाइब्रिड के वजह से, वो उनसे जो दूध मिला है उससे एक ख़ास प्रोटीन मिला है, उसे बोलता है a1 casein. तो उसे beta casein a1 भी कहते हैं दोस्तों।
वो चीज़ जिस दूध में मिलता है उसको a1 मिल्क कहते हैं। ये ये दूध ज़्यादातर विदेशी गायों के नस्ल में मिला हुआ है दोस्तों, इसीलिए उसको a1 गाय भी बोलते हैं। दूसरी तरह का गोवंश होता है ए टू कैटेगरी का, जिसमें ये beta casein a1 नहीं होता। तो ये ज़्यादातर रिसर्च में पाया गया है कि देसी किस्म के गाय जो कि खासकर हमारे हिंदुस्तान में पाया जाता है, हमारे भारत देश में पाया जाता है देसी किस्म के गाय, उनसे जो दूध मिलता है वो देसी दूध में वो beta casein a1 नहीं होता। दोस्तों, एक खास चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो beta casein a1 है ये बहुत सारे बीमारी पैदा करने का एक मुख्य कारण होता है। उनमें से diabetes, cancer भी एक बहुत ही लाइलाज बीमारी है दोस्तों, जो इंसान के अंदर पैदा हो जाता है। इसीलिए आप दोस्तों एक लॉजिकली बात आप समझ सकते हैं कि पिछले 10 सालों में ये चीज़ बढ़ा हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा diabetes बीमारियां, ज़्यादा से ज़्यादा cancer का बीमारियां बढ़ गया है, क्योंकि अभी सरकार की प्रोत्साहन के कारण लोगों में ये हाइब्रिड वाले नस्ल ज़्यादा पैदा करके ज़्यादा दूध का ये फैलाव हुआ है। लोग पहले से देसी गाय का इस्तेमाल, देसी गाय के दूध का इस्तेमाल कम कर रहे हैं, विदेशी नस्ल के गाय का दूध का इस्तेमाल, पैकेट वाले दूध का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं। इसीलिए दोस्तों इस बीमारियों का कारण ज़्यादा बढ़ रहा है। तो दोस्तों मैं ये चाहता हूँ कि आप हिंदुस्तान के मूल के देसी गाय का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि आपको इन बीमारियों से मुक्ति मिल सके। देखिए दोस्तों, आज क्या हो रहा है कि वेस्टर्न कंट्रीज जैसे कि मैंने बोला, बोला ब्राज़ील और न्यूजीलैंड के बहुत सारे वैज्ञानिक ये हैं, इस बात का पता लगा के वो हिंदुस्तान से हमारे देसी गायों का इंपोर्ट कर रहे हैं अपने देश में, और अपने देश में उसका दूध इस्तेमाल कर रहे हैं, ए टू एक मिल्क कंपनी बनाकर उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि हम अपने खुद के देश में उनके विदेशी नस्लों का गाय का ब्रीड बनाकर वो खराब वाला दूध, a1 वाला दूध इस्तेमाल कर रहे हैं और बीमार पड़ रहे हैं। दोस्तों, इससे बड़ी दुख की बात क्या हो सकती है। तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा देसी गाय का दूध का इस्तेमाल कीजिए, देसी गाय के दूध से बनी घी का इस्तेमाल कीजिए, ताकि आपका सेहत भी बना रहे, बीमारियों से छुटकारा भी पाए, और उसके साथ-साथ हमारे जो देसी गाय आज कट रही हैं वो बच जाएं। नमस्कार दोस्तों, थैंक यू.